अभीरा के घर छोड़ कर जाने को बरदाश नहीं कर पा रहा है अर्मान क्योंकि उसे पता है कि अभीरा के दिमाग का नटबोल ढीला तो है लेकिन वो इतनी भी यहाँ पर पागलो वाली हरकते नहीं कर सकती दादी सासे बत्तमीजी नहीं कर सकती और रोही चुपचाप सुन प्रयोती सारी बाते तो वहीं दूसरी तरफ अभीरा को अर्मान बड़े ही प्यार से यहाँ पर याद कर रहा है तो वहीं यूबराद जो है वो अभीरा के साथ जबरदस्ती उसे पकड़ कर हर जगा गोम रहा है तो वहीं अर्मान रुही से मदद मांगता है कि तुम मेरी म मदद करो और मुझे बताओ कि क्या हुआ है अर्मान की इलाचारी बेचारी देखकर अब रूही उसकी मदद करेगी दूसरी तरफ दिखाया जाएगा माधव को यहाँ पर एक लेटर छोड़ कर गई हुई है अभीरा अब माधव सिवल ड्रेस में अपने सभी पुलिस वालों के साथ महां पहुच जाएगा जिससे अब यूवराज को शक हो जाएगा यूवराज चकमा दे कर यहां से चला जाएगा अभीरा को भगा कर ले जाएगा और अर्मान रूही के साथ अपने पापा माधव के पास पहुचेगा जहां दोनों बाप बेटे के बीच में जगड घर आएंगे तो दादी साख अब अर्मान पे कहेंगी इस लड़की की इज़त ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारी नहीं लेकिन जब दादी को पता चलेगा अभीरा का सच अर्मान के थूद तब वो अभीरा के आगे हाथ जोड़ेंगी और उससे माफी माँगेंगी ऐसे में अब रूही और अभीरा और अर्मान के रिष्टे में क्या नया ट्विस्ट आएगा वो देखना आप लोग बिलकुल भी मिसमत करेगा देखना